अग्जिके अधिन के अधिन के भी लिए इक रहा हैं अग्जिक विवी अधिन कर दो हैं हलो मैं आज आपको पहरानेच स्थिजोफ्रिनिया मतलब शक्त की बीमारी इसके बारे में जानकरी देने माला हूँ ये जो है schizophenia, इसको चिन्न मानस भी बोलते हैं, मतलब मानस जो अपना mind जो है, वो divide हो जाता है, चिन्न हो जाता है, मतलब logic जो है, rational thinking जो है, वास्तलिक्ता जो है, उससे उसका संपर्ख नहीं रहे है, उसमें आपमी बढ़बढ करना, अपने आप से बातचीत करना, नीन न आना, कोई हरकते करना, तो इसमें ये जो schizophenia बीमारी, इसमें काफी सारी बीमारी आहिए, ये schizophenia बीमारी के अंदर, उसमें का एक जो है, जो paranoid schizophenia करके, paranoid schizophenia करना, लग शक की बीमारी, उसके बारे में मैं आपको भी जान कर देने माला हूँ, इसमें होता क्या है कि रेक्टी को शक आता है और शक उसको हर बात पे हर लोगों पे आते लेता है शुरू होता है वो एकद छोटी सी बात से वो बढ़ते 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 वो बहुत बढ़ा रूप धारन कर लेता है तो शक कुमसा है उसको शक आता है कि वे मेरे बारे में लोग बातचीत कर रहे हैं लोग मुझे देखके हस रहे हैं या पुलिस मेरे पीछे लगी भी पुलिस मुझे एरेस्ट कर लेगी, पकड़ लेगी तो वो मतलब घबरा के छिप जाता है घरम उसको रखता है कि अपने बारे में लोग बाते कर रहे हैं अपने बारे में टीवी में, अपने बारे में रेडियो पे, अपने बारे में अगबार में कुछ अलग अलग बाते चपी जा रही है कई में दिखा तो उसको शक आता है लोगों पे उपर मेरे बारे में बात कर रहा है या मुझे देखके वह हस रहा है मतलब ऐसा रखता है उसको कि जो लोग बाते कर रहे आपस में वह इसको देखके हस रहे या उसको देखके बाते कर रहे उसको घर के वेक्चियों के उपर शरगाता है अपने पत्नी के उपर शरगाता है कि इसके मतलब गहरा इसका असर हो जाता है कि वो अपने पत्नी को बाहर जाने देता नहीं, उसका मोबाईल चिन लेता है तो वो उसके बाहर संपर्क है और बाहर कहें ना कि यह संपर्क करती है, इसके कोई दोस्त है या कोई आदमी है जिसके साथ में यह संपर्क करती है दोस्त है तो यह रात में कहीं तो भी जाती है और संबन गर क्या जाती है। कुछ-कुछ लोग तो अंदर से ताला लगा लेते हैं और चावी अपने पास में लगते हैं ताकि तो अतनी बाहर ना जाये कहीं। तो इस तरह कि मतलब अलग-अलग शक उसको गिमात में आते हैं। कुछ-ळोग को ऐसा शक लगता है कि मेरे आज़ में, मेरे खाने में कोई जहर मिला रहे हैं और मूझे मार नहां दाले है। कुछ-गर के खर में खाणा भी नहीं खाता है। अर्श के साथ-साथ लोग को आँज भी कान में आते हैं। जैसा ये शग विचावों का है, उसको बोलते है डेलूजन, पैरानाई डेलूजन बोलते है, वैसे कान में जो आवा जाते है उसको बोलते है auditory hallucinations, मतलब भ्रहन, कान का भ्रहन हो जाता है, जिसमें उसको आवा जाते है कि देखो लोग को मारने आ, देखो मेरे को आवा जा र कर रहा है उसकी running commentary कर रहा है, और वो running commentary करके उसको बता रहा है कि क्या कर रहा है, इसको बता रहा है लोगों को बता, फिर कुछ लोगों को ऐसा आवाज आती है कि वो आवाज जो है, वो उसको आदेश दे रहा है, order दे रहा है कि ये कर, वो मत कर, ऐसा कर, ऐसा कर, उसको तो उसको मालूम ने कि कौन रहती है, तो मालूम ने कौन है तो, कोई बोलता कि नहीं नहीं, उसे जाने पहेचाने आवाज लगते हैं, कोई तो पही बोल रहा है, कोई तो पही बाते कर रहा है, तो उसको आजो आज में कोई भी नहीं रहा, तो भी उसको आवाज सुनाई आत इसको लगता है, अगि कि इसके मुझा मुल्म होता है, और लोग इसके विचार खीच लेते, बाहर और खीच से लेके कि उनको मुझा हो बाहराइन. आपना है. יեռिए पूरी विचार उनकी बिमारी है, उसमें कोई लोजिक नहीं, के उसको कुछ ऐसा लगता नहीं कि मतलब वो उसको पूचा कि सच्छी है गई अब इसके साथ-साथ ये बिमारी बढ़ती है तो पर उसके नीम चले जाती है पिर अपने हाप बड़बड करते रहता है पिर उसको लगता है कि ने वो जहां काम करता है कचरी में वहाँ के लोग उसके खिलाफ हैं वो प्लैन कर रहे वो इसको मार दालेंगे वो कंप्लेंट करने वाले हैं इसकी तंका रोक देने माले हैं या उसकी मतलब प्रमोशन जयुआ बढ़ती व्रतरी रोक देने माले हैं तो वो बाहर जाना ना बंग کر दिता है घर में छुपके तो खाना टैम पे नहीं खाना, नीम नहीं लेना, समय समय पे नाना नहीं, और एकदम ऐसा उसका मतलब देखना भी जाता तो उसका बाल बड़े है, गाड़ी बड़ी हुई है, तो इस तरह का है लगता है कि उसको भुष्ट भी हुआ है, फिर सब भूलने के लिए कभी वो ए पुछी लोग फिर जब उसको लगता है कि लोग अपने बाले में बाते कर रहे veya लोग अपने बाले में प्लान कर रहे ए साजिश कर रहे तो उनको जगडने जाता है, मारा पिट कर देगा, जगडेंगा, और लिग उसको लगता है कि अपना मतलब अजवाला या पड़ोसी अपने घर में आके अपने अउरत के साथ में संबन रखता है तो उनसे जाके जगड़ेंगा। वह ऐसे अलग-अलग हरकते वो करते रहता है। यह जो बिमारी इसका इलाज है। जितना जल्दी इलाज करोंगे उतना जल्दी वो अच्छा होने के संबाव है। यह जो सफिज का जबने है। जो और होता है कि घर के लोगे बहुते है कि नहीं तो यह टोड के शक्किला है इसका इलाज जो है वो एक तो उसकी दवाइन pronounce नहीं है। मनोचिकिसक में जाकि इसका इलाज करना तो फिर तो फिर उसको कभी-कभी injection देने पड़ेंगे वो भी लेता नहीं है तो उसको डिस्ट्रेंग करना पड़ेगा, पकड़ना पड़ेगा, इसका इलाज करना पड़ेगा, इंजक्शन देके, या फिर अल्टिमेटली जब कुछ होता है तो शॉक टीटमेंट देके, इलेक्ट्रो कन्वल्जिव थेरपी, ECT देके, इसका इला साथ में, जडरा समझ उसको आती है, फिर जडरा विचार भी उसकी शामत हो जाते है तो उसके साहिए दो हम बातचीत कर सकते हैं है वो जो सोच रहा है वह कैसाampa इलाजिकल है, एपस उसको समझा के psycho therapy देके भी उसका ilaj होता है। इसमें छे महने से लेके साल बर तक दबाई लेना जरूरी है। यह लोग है ना पहले से ही जैसे उनका सवाव जो है ना यह पहले से उसका शेकिला सवाव है। तो पहले से उसको लोगों ने टपपा मारकर रखवा है ये शकीला है, तो शकीला सभा के लोगों को ई भीमारी होना ज्यादा संभव है। तो इसलिए होता है कि शकीला सभा हो पर ये भीमारी ये लोगों को समझ में आती नहीं। तो थोड़ा भी उसके रेगुलर, मतलब जो डेली रूटीन है, रोल मरा की जिंदगी में उसका थोड़ा भी गड़वर हो रहा है, थोड़ी सी भी गड़वर हो रही है, तो उसको मनोची किस्सक्रिप पास में जाके उसका हिलाज करना ज़रूरी है और यह पूरा अच्छी जिंदगी अपनी बिता सकता है, हमारा से मानना है कि इस तरह की लोग जो इस तरह की बिमारी जो है, इनको लोग जो जो इनको बिमारी है वो अच्छे हो सकती, इसको अच्छा करना चीए, और आपने, तो जाप मेरा वीडियो देख रहे हैं, यूट्यूब के ओपर या और जो जो, उसको भी आप लाई कर सकते है, आप मुझे अंफे विड़्स को लाई करो, पहिस ब्रेंटन वाई करो, जो यूट्यूब चैनल को लाई करो, हमारी वीबसाइट है, वीबसाइट पही आपको अलग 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 काफी सारी जानकारी, आर्टिकल्स, आपको मिल और उसको मानसी बिमारी से मुख तो बना चाहिए उसमें आपका हाथ लग जाएंगा और आप हमारे पार्टनर बन जाएंगे So thank you very much, thank you, see you